दोस्तों एमपी यानी मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में जो है जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट यानी जेजेए की वैकेंसी निकल कर आ चुकी है। इसमें सबसे खास बात यह है ना कि इसमें सबसे पहले आपका टाइपिंग होगा, यानी इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका टाइपिंग होगा और उसके बाद से 20 मार्क्स का जो है आपका हिंदी और अंग्रेजी का जो है यहाँ पे रिटन एग्जाम होगा। बस इसके अलावा आपका कुछ नहीं होने वाला है और इसी दोनों बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। और इसका ऑनलाइन शुरू हो चुका है। अगर आप एलिजिबल हैं तो Madhya Pradesh high court junior judicial assistant examination 2024 का फॉर्म जो फिलअप कर सकते हैं। अभी मैं आपको एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आप इजिली जो है इसी बेस पे फॉर्म को अप्लाई कर सके। किसी भी राज्य से आप आते हैं तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते। ग्रेजुएशन पास यहाँ पे बोला गया है और वन ईयर का जो है डिप्लोमा बोला गया है, कंप्यूटर सर्टिफिकेट और हिंदी इंग्लिश टाइपिंग आपको बोला गया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसके बारे में आप थोड़ा सा बता देता हूँ। इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, ऑनलाइन परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है। यहाँ देखिए सबसे पहले आपका पद का नाम लिखा हुआ है junior judicial assistant. Hindi typing तीन सौ शब्द होगा, चालीस अंक इसमें मिलेंगे आपको। अंग्रेजी टाइपिंग तीन सौ पचास शब्द होगा, इसमें भी 40 अंक, 10-10 मिनट का समय रहेगा टाइपिंग करने के लिए। और सामान्य अंग्रेजी और कंप्यूटर का ज्ञान यहाँ पे 20 अंक का रहेगा, 20 मिनट समय मिलेगा। कुल 100 अंकों की परीक्षा होगी, 40 मिनट में आपका परीक्षा समाप्त हो जाएगा। यहाँ बताया गया कि सामान्य अंग्रेजी और कंप्यूटर के प्रश्न जो होंगे अंग्रेजी भाषा में ही पूछे जाएंगे। और यहाँ बताया गया कि ऑनलाइन टाइपिंग परीक्षा में अर्हताधारी अभ्यर्थी को 10 मिनट में लगभग 300 शब्दों का ऑनलाइन हिंदी टाइपिंग मैटर जो है आपको मिलने वाला है। यानी यहाँ पे जो हिंदी टाइपिंग करना है वो 300 शब्द करना है 10 मिनट में, और 10 मिनट में 350 शब्द जो है आपको अंग्रेजी टाइपिंग, यानी 35 वर्ड पर मिनट अंग्रेजी का और 30 वर्ड पर मिनट आपको जो है हिंदी टाइपिंग यहाँ पे करा जाएगा, जिसके लिए 40-40 अंक यहाँ पे निर्धारित किया गया है। इसके पश्चात जो है तुरंत जो है अंग्रेजी के प्रश्न होंगे और कंप्यूटर से कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे। 20 अंकों का ये दोनों मिला के रहने वाला है। इसके लिए आपको 40 मिनट पूरी परीक्षा का यहाँ पे समय निर्धारित किया गया है। अब यहाँ बताया गया है कि आपका एक्यूरेसी भी मैटर करता है। जैसे बोला गया परीक्षा में आयोजित ऑनलाइन हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग का मूल्यांकन सीपीसीटी द्वारा निर्धारित मापदंडों के अनुसार किया जाएगा एवं टाइपिंग की गति एवं शुद्धता के आधार पर अंकों की गणना करते हुए उसमें प्रत्येक छूटे शब्दों एवं प्रत्येक त्रुटि पर इतना अंक काटे जाएंगे। यानी मान लीजिए आप टाइप कर रहे हैं, कोई अंक छूट गया तो आपको अंक कट जाएंगे। आपने कुछ गलती कर दिया, स्पेस ज्यादा दबा दिया तो उस पर आपके जो यहाँ पे अंक काटे जाएंगे और उसके पश्चात जो यहाँ पे जोड़ होगा आपके टाइपिंग के बेस पे और कंप्यूटर और अंग्रेजी में जो रिटन एग्जाम होगा उसके बेस पे एक जो है मेरिट यहाँ पे तैयार किया जाएगा और उसी मेरिट के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। रेमिंगटन गेल पे आपका जो यहाँ पे हिंदी टाइपिंग यहाँ पे बोला गया है और यहाँ पे टाइपिंग परीक्षाएं अनस्क्रिप्टेड मोड में संपन्न की जाएगी। कंप्यूटर और कीबोर्ड आपको जो है खुद प्रदान करेगा संस्था आपको एग्जाम कंडक्ट करने के लिए। तो ये जो है सिलेक्शन प्रोसेस है फ्रेंड्स। अगर आप एलिजिबल है तो मैं कहूंगा आप लोग फॉर्म जरूर भरिएगा। आवेदन शुल्क की बात करें तो नौ सौ तिरालीस रुपया चालीस पैसा जनरल ओबीसी अदर स्टेट को लगेगा। यहाँ पे आपको बताया गया अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग केवल मध्य प्रदेश के निवासी के लिए और दिव्यांग के लिए सात सौ तैंतालीस रुपये आपका आवेदन शुल्क यहाँ पे लगने वाला है। अगर हम बात करें यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखेंगे ग्रेजुएशन बोला गया पास होने चाहिए और typewriting examination Hindi and English में आपको पास होने चाहिए और उसका जो है आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए और वैलिड होना चाहिए। सीपीसीटी स्कोर कार्ड भी आपके पास होना चाहिए मध्य प्रदेश एजेंसी के द्वारा, जो एम मैप टेक IT होता है। और वन ईयर का जो है डिप्लोमा कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए आपके पास, जो मध्य प्रदेश के ही राज्य से कहीं ना कहीं से आपका रिकॉग्नाइज होना चाहिए। अठारह सौ पैंतीस वर्ष यहाँ उम्र सीमा बोला गया, उन्नीस सौ ग्रेड पे का आपका यहाँ पे सैलरी यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये आपका रहने वाला है चालीस पदों पे भर्ती जो यहाँ पे निकाली गई। यहाँ पे भर्ती की संख्या यहाँ पे देख सकते हैं, पदों की संख्या। इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने का वो है पंद्रह अक्टूबर, और अगर आपने फॉर्म भरने में गलती कर दिया तो अठारह से बीस अक्टूबर के बीच सुधार कर सकते हैं। परीक्षा का तिथि बाद में जो आपको सुझाव किया जाएगा, मतलब सूचना दिया जाएगा। तो आप जो है M P H dot G O V dot in की वेबसाइट पे समय समय पर विजिट करते रहेंगे। तो ये हमने नोटिफिकेशन को डिस्कस किया। अब आइए जानते हैं कैसे फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म भरने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करेंगे सीधे वाला पेज आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ एक लॉगिन का भी पेज है, आप लॉगिन वाले पेज पे भी आ सकते हैं। यहाँ से आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है, एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड लिख के लॉगिन करेंगे। पहले आपको एक नया रजिस्ट्रेशन बनाना होगा, नया रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, इस तरह से आपका जो रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन होगा और यहाँ पे लोडिंग लेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। जैसे आप वेट करेंगे इस तरह से आपको आएगा, क्लोज करेंगे और यहाँ पे आपको पहले चूज करना है किस पद के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। तो एक ही पद है, नागरिकता इंडियन आएगा, अपना पूरा नाम लिखेंगे, यहाँ पे फादर्स नेम, मदर्स नेम, यहाँ पे आपको जेंडर बताना है, मेल फीमेल, आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो यस करेंगे और अपना श्रेणी यहाँ से चुनाव करेंगे, एस सी एस टी जनरल जो भी कैटेगरी ओबीसी है, नहीं है तो नो करेंगे तो आपका कैटेगरी जो है पूछेगा किस राज्य से बिलोंग करते हैं और आपका कैटेगरी जनरल हो जाएगा ऑटोमेटिक, आपको कुछ चूज करने की आवश्यकता ही नहीं है। आप दिव्यांग है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। आप जो है शासकीय सेवक है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। मैरिड है कि अनमैरिड है यहाँ बताना है, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, फिर इसको डिग्री का एग्री करना है, कैप्चा कोड को भर के रीवेरीफाई पे क्लिक करना है। अगर आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो यहाँ यस करेंगे तो यहाँ पे आपको कैटेगरी जो भी है आपका अपने अकॉर्डिंग कैटेगरी यहाँ पे चुनाव करने का ऑप्शन आएगा और उस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो आप देख लीजिएगा कहाँ से आप बिलोंग करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म को भरेंगे और रीवेरीफाई पे क्लिक करेंगे। रीवेरीफाई पे क्लिक करते हैं सारा जानकारी आपका दोबारा से बोला जाता है कि आप चेक करिए कि हाँ सारा जानकारी सही है और सबको यहाँ पे टिक करना है। जो भी आपने यहाँ पे जानकारी फिल किया वो यहाँ पे आपका दिखता है और आप सभी जानकारी को वेरीफाई करते हैं और यहाँ पे अगर सही रहता है तो सबमिट करते हैं, नहीं सही रहता तो उसे सुधारेंगे और फिर से रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर सही है तो सबमिट करेंगे और यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करते ही आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो जाता है, आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुली हो जाता है। और यहाँ बोला जाता है कि आपका यूजर आईडी और पासवर्ड जो है आपके पंजीकृत मोबाइल और ईमेल पे भेज दिया गया, यहाँ लिखा हुआ है। तो आप ईमेल आईडी और पासवर्ड को जरूर जो है चेक करेंगे, ईमेल आईडी और मोबाइल को, वहां पे आपको रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड भेज दिया गया है। क्लोज करेंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको इस प्रकार से जो है आ जाता है। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन डिटेल्स का ऑप्शन मिलता है।
रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो है ना लॉग आउट का ऑप्शन मिलेगा, गो टू एप्लीकेशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि यहाँ पे अब आपको क्या करना होगा ना, लॉग आउट कर देना होगा। लॉग आउट करने के बाद से आपको इस तरह से डैशबोर्ड आएगा और यहाँ पे आपको दोबारा से लॉग इन करना होगा। लॉग इन करने के लिए आप ईमेल आईडी को चेक करेंगे, उनके द्वारा जो है रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड भेजा गया है। उस रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड के थ्रू क्या करेंगे, आप यहाँ पे लॉग इन करेंगे, क्योंकि जब तक आप दोबारा लॉग आउट करके लॉग इन नहीं करेंगे ना, आपका यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन का बटन इनेबल नहीं होगा। तो मैंने यहाँ पे कंफ्यूज हो गया कि भाई गो टू एप्लीकेशन क्यों नहीं आ रहा है, तो मैंने क्या किया, लॉग आउट किया और फिर दोबारा जब लॉग इन किया यूजर आईडी पासवर्ड लिख के, तो यहाँ गो टू एप्लीकेशन का बटन हमें इनेबल देखने को मिल गया। तो आप भी करेंगे, आपको शो करेगा। अब चलिए इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका इस तरह से लोडिंग लेगा। अब आपको वेट करना है थोड़ी देर और यहाँ पे इस प्रकार से आप देखेंगे तो आपका आवेदन फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पे आपको तीन स्टेप देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको अपना जो है पर्सनल जानकारी ऑलरेडी शो होगा। यहाँ पे आपको बॉडी में पहचान बताना है, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, जला का निशान, जो भी है आप बता देंगे। यहाँ पे अपना वर्तमान करंट एड्रेस लिखेंगे, जो भी आपका विलेज है, पोस्ट है, थाना है, इसी के अंदर लिख देना है। यहाँ राज्य चूज करेंगे, यहाँ डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, यहाँ पे पिन कोड लिखेंगे। क्या आपका वर्तमान पता और स्थायी पता एक ही है? अगर एक ही है तो इसको टिक करेंगे, नीचे वाला कॉपी हो जाएगा, अलग अलग है तो अलग अलग लिख सकते हैं। तो ये वर्तमान एड्रेस जिसमें दिया है एक कॉलम है, इसी में पूरा जानकारी लिख देंगे अपना। फिर यहाँ पे अपना जो है प्लेस फॉर एग्जामिनेशन, तो आप एग्जाम सेंटर कहाँ रखना चाहते हैं, इसमें से कहीं एक जगह आपको जाना होगा, तो जहां आप नियरेस्ट लगे अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब अगले स्टेप में आपको क्वालिफिकेशन की जानकारी भरने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले टेंथ की जानकारी, यहाँ पे ट्वेल्थ की जानकारी, यहाँ पे ग्रेजुएशन की जानकारी और नीचे में वन ईयर जो डिप्लोमा है उसकी जानकारी और यहाँ पे अदर कोई क्वालिफिकेशन है तो उसकी जानकारी। और यहाँ पे पूछ रहा है कि pass type writing examination in English and Hindi language from any recognise board short hand type writing examination. आपने जो टाइप राइटिंग एग्जामिनेशन इंग्लिश और हिंदी वाला पास किया है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा या टाइप राइटिंग एग्जामिनेशन में, तो आप यहाँ पे यस करेंगे। अगर आप सपोज नो करते हैं तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, तो ये आपको चाहिए ही चाहिए। आप यहाँ यस करेंगे। और यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग के बारे में बोर्ड ऑफ शॉर्ट हैंड और यहाँ पे पासिंग ईयर, स्पीड और रोल नंबर, हिंदी टाइपिंग के बारे में बताएंगे। और यहाँ पे या वैलिड सीपीसीटी स्कोर भी आपको अगर है तो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है valid CPT score from MP agency, तो आप यहाँ पे यस करेंगे। और CPCT application number, date of examination, ये एग्जाम होता है मध्य प्रदेश में हर साल, तो ये चीज के बारे में पूछ रहा है। और उसका English type typing percentage, Hindi typing percentage आपसे पूछ रहा है। नहीं तो नो भी आप यहाँ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको मैंडेटरी है। अब यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, अगले स्टेप में यहाँ पूछेगा क्या आपके विरुद्ध कोई दंडात्मक प्रकरण किसी पुलिस थाने न्याय या अनुसंधान या विचार हेतु लंबित है अथवा किसी न्यायालय में निराकृत हो चुका है, तो आपको यस नो में बताना है। अब यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बताएंगे पचास से अस्सी के बीच व्हाइट बैकग्राउंड में आपको photograph, passport size photograph latest वाला होना चाहिए, तो आप इसे यहाँ चूज करेंगे। इसी तरह से सिग्नेचर को भी आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। बोला गया कि आपको जो है व्हाइट सीट पे, व्हाइट पेपर सीट पे आपको जो है पचास से सौ के बीच सिग्नेचर यहाँ पे आपको अपलोड करना है, यहाँ पे आपको जेपीजी फॉर्मेट में। इसके वजह से आपका एप्लीकेशन फीस शो करेगा, इसको डिक्लेयर करेंगे और प्रीव्यू क्लिक करेंगे। जैसे प्रीव्यू करेंगे आपका इस प्रकार से प्रीव्यू आएगा। आप प्रीव्यू को चेक करेंगे कि हाँ सारा जानकारी सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप इसे कट करके और बैक जाके सुधारेंगे। नहीं गलती है तो आप क्या करेंगे, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे भरेंगे जिसे यहाँ पे लिखा हुआ है।
और उसके बाद से सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही बोल रहा है कि आप एक बार फोटोग्राफ को व्यू करिए सबमिट करने से पहले। चलिए ओके करेंगे। यहाँ पे देखेंगे फोटो सिग्नेचर जो आपने अपलोड किया हुआ है उसको व्यू पे क्लिक करके एक बार देख लेना है। जी हाँ दोस्तों, ये देखना जरूरी है, तभी जाके आपका ये सबमिट होगा। अब देखेंगे सबमिट करेंगे, आपका सबमिट हो जाएगा। देखिए सबमिट हो गया। अब हमको ये पेमेंट गेटवे पे लेकर आ जाएगा। यहाँ पे UPI, wallet, internet banking, debit, कोई भी ऑप्शन के थ्रू क्या करेंगे हम पेमेंट को जो है जमा करेंगे। और पेमेंट जमा करने के बाद से फ्रेंड्स इसका जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास हार्ड कॉपी सुरक्षित रख लेंगे। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हमने बात किया कि एमपी हाई कोर्ट में जो वैकेंसी निकाली गई उसके लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। और फॉर्म भरने से पहले एक बार आप जो है नोटिफिकेशन को जरूर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। डिटेल नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कर दीजिए।